हेलो ट्रेडर, आप सभी का स्वागत है bank nifty nifty के एक और लाइव एनालिसिस वीडियो में। इसमें हम लोग डिटेल एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले हम bank nifty का करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम nifty का करेंगे कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, ट्रेडर की साइकोलॉजी क्या है और अलग-अलग टाइम फ्रेम पे हम मार्केट का ट्रेंड को समझेंगे। तो सबसे पहले हम bank nifty की शुरुआत करते हैं एनालिसिस के लिए और इसमें हम डिटेल एनालिसिस करेंगे कि मंडे के दिन हमारा क्या ट्रेडिंग प्लान रहेगा। तो चलिए सबसे पहले हम bank nifty का करते हैं। तो यहाँ पर bank nifty का चार्ट लगा हुआ है, स्पॉट का टाइम फ्रेम है डेली टाइम फ्रेम का। तो देखिए जो हम डिटेल एनालिसिस करते हैं उसके लिए जो फार्मूला है क्या है कि सबसे पहले हम वीकली टाइम फ्रेम पे करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम डेली टाइम फ्रेम पे करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम चार घंटे के टाइम फ्रेम पे करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे करेंगे एनालिसिस और इंट्राडे में जो हम एंट्री करते हैं वो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हम अपनी पोजीशन को बनाते हैं। तो इन चारों टाइम फ्रेम पे हम सप्लाई जोन क्या है, डिमांड जोन क्या है, मार्केट का ट्रेंड क्या है, ठीक है, मार्केट किस स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहा है अभी और वहाँ पर ट्रेडर की क्या साइकोलॉजी होगी, सब कुछ हम लोग डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो bank nifty में सबसे पहले हम आपको ले चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे और यहाँ पर हम ट्रेंड लाइन से मार्केट के ट्रेंड को समझेंगे। तो वीकली टाइम फ्रेम आपके सामने हमने लगा दिया है। तो आप देखेंगे कि वीकली टाइम फ्रेम पे जो ट्रेंड चल रहा है वो किस तरीके से चल रहा है, वो अप ट्रेंड चल रहा है। यहाँ पर नीचे से हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है और ऊपर से भी हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है। यहाँ पर हमारा रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन आ रहा है और नीचे आप देखेंगे हमारा क्या है, वो सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। ठीक है, आप देखेंगे नीचे हमारा क्या है, यहाँ पर एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। जो हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं, हमने छः घंटे का जो कोर्स बनाया हुआ है, intraday trading full course, price action full course, technical analysis full course, उसमें हमने आपको मार्केट स्ट्रक्चर वाला जो चैप्टर है वहाँ पर हमने सिखाया हुआ है और ट्रेंड एनालिसिस में सिखाया हुआ है कि किस तरीके से मार्केट के ट्रेंड को फॉलो करते हैं और ट्रेंड लाइन ही हमें बताएगा कि मार्केट का क्या ट्रेंड है। और ट्रेंड लाइन आप दो तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, कम से कम दो पॉइंट को मिलाना है और लाइन खींचना है। दो से अधिक पॉइंट मिलते हैं तो और अच्छी बात है। देखिए यहाँ पर हमने एक पॉइंट मिलाया, दूसरा मिलाया, तीसरा मिलाया, चौथा मिलाया, पांचवा मिलाया, छठवां मिलाया। तो जो ये कैंडल होती है, कैंडल के डंडी से डंडी, ये जो डंडी होता है, डंडी से डंडी मिला करके आपको लाइन खींचना है और यही लाइन आपका, ठीक है, ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस, ट्रेंडिंग सपोर्ट होगा। तो यहाँ पर आपका देखिए दो पॉइंट, तीन पॉइंट, ये हमारा ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस हो गया। यहाँ पर इतने पॉइंट मिले, ये हमारा ट्रेंडिंग सपोर्ट हो गया। तो वीकली टाइम फ्रेम पे इस तरीके का मार्केट हमें देखने को मिल रहा है और ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है, तो रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बीच में चल रहा है। तो ये लाइन हम तब तक डिलीट नहीं करेंगे जब तक ये चेंज नहीं हो जाता। तो इसके अंदर में मार्केट है तो इसको आपको ड्रॉ करके हमेशा के लिए रख देना है। इसके बाद आते हैं, ठीक है, ये एक डिटेल एनालिसिस है, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं और डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे मार्केट का क्या ट्रेंड चल रहा है। तो चलिए डेली टाइम फ्रेम पे हम देख रहे हैं यहाँ पर ये हमारा एक सप्लाई जोन है, ठीक है, कम से कम दो बार मार्केट यहाँ इसको टेस्ट कर चुका है, ठीक है। सप्लाई जोन क्या होता है, रेजिस्टेंस जोन, जहां से प्राइस नीचे आता है, नीचे आता है हमारे लिए वो रेजिस्टेंस जोन है और रेजिस्टेंस जोन ही हमारे लिए क्या होता है, सप्लाई जोन होता है, ठीक है। तो इसको हम अभी क्या बोलेंगे, हमारे लिए रेजिस्टेंस जोन हो गया।
इसके बाद ये जो रेड लाइन है यहाँ पर नीचे की साइड में, ये हमारे लिए डिमांड जोन है। अब ये डिमांड जोन कैसे बना है इसको आपको मैं चलिए समझा देता हूँ। जब आप पीछे जाकर देखेंगे, ठीक है, इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर आइए देखिए, इसको छोटा करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आप देख सकते हैं यहाँ से हमारा एक रेजिस्टेंस जोन क्रिएट हुआ था, फिर आया, फिर रेजिस्टेंस लिया, इसको ब्रेक कर दिया। तो प्राइस एक्शन के हिसाब से रेजिस्टेंस जोन हमारे लिए क्या बन जाएगा, सपोर्ट जोन बन जाएगा, और सपोर्ट जोन ही डिमांड जोन होता है। रेजिस्टेंस जोन क्या हो जाएगा, सप्लाई जोन हो जाएगा, और जो हमारा जो है सपोर्ट जोन क्या हो जाएगा, डिमांड जोन हो जाएगा। तो आप चाहे रेजिस्टेंस बोलिए, चाहे सप्लाई बोलिए, चाहे आप सपोर्ट बोलिए, चाहे आप डिमांड बोलिए, ठीक है। तो ये जो रेजिस्टेंस हमारे लिए क्या बन गया, सपोर्ट बन गया। इसके ऊपर ट्रेड किया, सस्टेन नहीं किया, नीचे आ गया, फिर से हमारे लिए रेजिस्टेंस बना, फिर ऊपर ब्रेक कर दिया, हमारे लिए फिर से सपोर्ट बना। तो अभी हमारे लिए क्या बना हुआ है, ये सपोर्ट बना हुआ है, ठीक है। तो हमारे लिए ऊपर का रेजिस्टेंस जोन मेन वाला, नीचे हमारा सपोर्ट जोन। तो ये जो लेवल है, कौन से लेवल है, इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। प्राइस एक्शन के हिसाब से इसी इसी लेवल पे ट्रेडर अलग अलग तरीके से सोचेगा, ठीक है। ऑपरेटर भी वहां पर आपके साथ गेम खेलेंगे। तो इन इन लेवल पे अच्छे, ठीक है, डिसीजन आपको लेने हैं, जो कि लेवल हमारा यहाँ निकल के आता है इकतालीस हज़ार तीन सौ से लेकर के बयालीस हज़ार। ये जो एरिया है, ये एरिया आपके लिए क्या हो जाएगा, 640 पॉइंट का इकतालीस हज़ार, ठीक है, 300 से लेकर के बयालीस हज़ार तक का, ये आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है जहां पर बायर्स मार्केट को कंट्रोल करेंगे। इसके बाद जो आपका रेजिस्टेंस जोन है स्ट्रॉन्ग क्या है वो, ठीक है, छियालीस हज़ार चार सौ से लेकर के यहाँ पर पैंतालीस हज़ार नौ सौ का जो ये पूरा एरिया है, ठीक है, ये आपके लिए क्या हो जाएगा, एक सप्लाई जोन, मतलब रेजिस्टेंस जोन। तो ये आपके लिए रेजिस्टेंस जोन, ये सपोर्ट जोन। अब हम रेजिस्टेंस जोन से इस तरीके का ट्रेंड बना करके नीचे की साइड में आ रहे हैं। अभी फिलहाल जो मार्केट चल रहा है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाला है, छोटे-छोटे कैंडल बन रही है, तो आप यहाँ पर अपनी पोजीशन साइज एक लॉट ही ले-, लेके चलिए, ठीक है। और ट्रेंड जो चल रहा है वो सेल ऑन राइज का चल रहा है। ट्रेंड एनालिसिस में हमने समझाया हुआ है, जो चैप्टर हमने आपको पढ़ाया हुआ है intraday trading full course में, कि सेल ऑन राइज क्या होता है। जैसे ही राइज होता है वहाँ पर सेलर एक्टिव होते हैं, मतलब आपको, ठीक है, हर रेजिस्टेंस फाइंड करना है, रेजिस्टेंस पे आपको सेल करना है। आप ऑप्शन बायर हैं तो पुट बाई कर सकते हैं, ऑप्शन सेलर हैं तो कॉल सेल करके चलना है आपको, ठीक है। तो इस तरीके का डेली टाइम फ्रेम पे हो गया। इसके बाद आते हैं निप-, अ, bank nifty में हम आते हैं यहाँ पर चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। तो चार घंटे के टाइम फ्रेम पे हमें वही ट्रेंड मिल रहा है जो हमें डेली टाइम फ्रेम पे मिल रहा है, तो इसको कुछ नहीं करेंगे। वापस आते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे और यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा, ठीक है, हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया है अलग अलग टाइम फ्रेम पे। तो जो ये नीचे वाला ये क्या है, ये वीकली टाइम फ्रेम का सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। नीचे भी हमारा क्या है, हमारा हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, मार्केट ब्रेकआउट करके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये पूरे एरिया पे अगर बुलिश प्राइस एक्शन क्रिएट होता है तो मार्केट जरूर नया हाई लगाएगा। तो इस बुलिश प्राइस एक्शन पे आपको तैयार रहना है इस पूरे एरिया से, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर आएंगे और हमने एक इंट्राडे के लेवल पे यहाँ पर हमने एक रेजिस्टेंस लिया हुआ है, आप देखेंगे एक बार, तीन बार, ठीक है। इस जोन के नीचे मार्केट ने कम से कम सत्रह अठारह दिन टाइम बताया, तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन हमारा हो गया है, ठीक है, चौवालीस हज़ार सात सौ पचास का, ठीक है। क्या है हमारा एक स्ट्रांग रेजिस्टेंस है इंट्राडे के लिए। इसके बाद हमारे लिए सपोर्ट जो बना हुआ है, क्या बना हुआ है, तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास का हमारे लिए सपोर्ट बना हुआ है, ये हमारे लिए सपोर्ट है। तो अगर बीच में हम कहीं भी ओपन होते हैं तो हम इस रेजिस्टेंस और सपोर्ट को ट्रेड करने वाले हैं, ठीक है। मतलब इस वाले पूरे मार्केट में हम कैसे ट्रेड करेंगे, रेजिस्टेंस और सपोर्ट पे। अभी मार्केट आपके पास सपोर्ट पे मिल रहा है, यहाँ पर अगर बुलिश डायरेक्शन बनेगा तो रेजिस्टेंस लेंगे हम, इसको ब्रेक डाउन कर जाएगा तो हम फिर से वापस जो हमारा सपोर्ट जोन है वहां तक हम पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ये आपकी प्लानिंग रहेगी। तो आपके लिए जो सपोर्ट है क्या है, तिरालीस हज़ार तीन सौ का पचास का, तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास का, रेजिस्टेंस चौवालीस हज़ार सात सौ पचास का। तो यहाँ पर आप फिर से नोट कर लीजिए इंट्राडे के लेवल पे, ठीक है। bank nifty में क्या है, ये आपका है तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास और इसके बाद तिरालीस हज़ार सात सौ पचास, ठीक है। चलिए अब आते हैं कि मंडे के दिन हमें कैसे काम करना है bank nifty में। सारे लेवल्स आपको पता चलेंगे, मेजर ऊपर मेजर नीचे, बीच में क्या है। ये तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास का कैसे आपका आया, वो सपोर्ट कैसे आया, तो इसको एक बार आप डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपको क्लियर समझ में आएगा कि मार्केट ने यहाँ पर कई बार सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है। तो ये लेवल पे आप देखेंगे सपोर्ट लिया हुआ है, सपोर्ट लिया हुआ है, यहीं से ऊपर ट्रेड कर रहा था, फिर यहीं पर आकर के फिर ऊपर गया, फिर यहीं पर आने की कोशिश किया है। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास का, ठीक है। अब रेजिस्टेंस हमने कैसे ले लिया इंट्राडे के लिए चौवालीस हज़ार सात सौ पचास का, तो आपको दिख रहा है यहाँ पर कि चौवालीस हज़ार सात सौ पचास यहाँ पर हमने कई बार रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर इसके ऊपर हम ट्रेड नहीं कर पाए हैं, नीचे ही कर रहे हैं, तो हमारे लिए रेजिस्टेंस हो गया। तो ये दोनों लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मार्केट चल रहा है किसके कंट्रोल में, सेलर के कंट्रोल में, तो ज़्यादातर हम रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे। और रेजिस्टेंस फाइंड आपके पास दो तरीका है फाइंड करने का, एक तो यही ट्रेंड लाइन, ठीक है, और दूसरा क्या है, ये जो सपोर्ट है ये कन्वर्ट हो जाए रेजिस्टेंस में, तो जब ब्रेकडाउन होगा तब। तो चलिए पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे कल की प्लानिंग करते हैं, कल का ट्रेड प्लान क्या रहेगा bank nifty में, ठीक है। तो वापस नीचे आते हैं, ठीक है, चलिए आ जाते हैं यहाँ पर। तो हमें कैसे ट्रेड करना है इसको डिलीट कर देते हैं। ये हमारा मेजर जो है रेजिस्टेंस होगा और ये हमारा सपोर्ट होगा, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए हम ये जो वीकली वाला है डिलीट कर देते हैं, तो क्लियर हमको यहाँ पर समझ में आ रहा है। इसको भी हम यहाँ पर डिलीट कर देते हैं। चलिए ठीक है, अब मान लेते हैं कल के दिन में फ्लैट ओपनिंग होती है तो कैसे काम करना है। फ्लैट ओपनिंग होते ही अगर हम यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनाते हैं और आ जाते हैं अपने रेजिस्टेंस लाइन पर चौवालीस हज़ार दो सौ बीस के आसपास, दो सौ तीस के आसपास रेजिस्टेंस लाइन पर आते हैं। यहाँ पर यहाँ पर कोई भी एक बेरिश कैंडल बनेगा तो मैं यहाँ पर इसी कैंडल और ये जो हमारा रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है इसी के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाएंगे और यहाँ पर हम कॉल राइट करेंगे, मतलब हम यहाँ पर एक बेरिश ट्रेड लेंगे। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो आप चौवालीस हज़ार दो सौ के पुट में काम कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो आप यहाँ पर तिरालीस हज़ार, ठीक है, तिरालीस हज़ार यहाँ पर आठ सौ तक के यहाँ पर आप कॉल राइट कर सकते हैं, थोड़ा इन the money जा करके चौवालीस हज़ार का भी कॉल राइट कर सकते हैं, तिरालीस हज़ार आठ सौ का भी कॉल राइट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमको एक बेरिश ट्रेड लेना है क्योंकि मार्केट सेल ऑन राइज पर चल रहा है, ठीक है। अब ध्यान देना, अगर इसको ब्रेकआउट करता है टाइम बिताने के बाद, मान लीजिए दूसरा कंडीशन है, ठीक है, दूसरा कंडीशन है कि फ्लैट ओपनिंग हो जाता है भैया। अगर फ्लैट ओपनिंग होता है इस तरीके से ऊपर आता है, ऊपर आता है, यहीं पर टाइम बताना शुरू करता है, ना ही कोई बेरिश प्राइस बनाता है ना ही बुलिश, ठीक है, रेंज बनाता है। रेंज को जैसे ही ब्रेकआउट करेगा हम चौवालीस हज़ार दो सौ के कॉल में काम करेंगे, चौवालीस हज़ार आठ सौ का हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस लाइन पर हमें प्लान करना है कि हम बेरिश ट्रेड लेंगे कि बुलिश ट्रेड लेंगे। गुड ब्रेकआउट पे हमको बुलिश ट्रेड लेना है और यहाँ पे अगर फेक ब्रेकआउट करके एक निगेटिव मतलब बेरिश प्राइस एक्शन क्रिएट करता है तो यहाँ पर हम चौवालीस हज़ार दो सौ के पुट ऑप्शन में काम करेंगे। हम ऑप्शन बाय रहे हैं तो अगर हम ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, चौवालीस हज़ार, तिरालीस हज़ार आठ सौ, तिरालीस हज़ार छः सौ, पाँच सौ, कोई भी एक इन the money जा करके हम राइट कर सकते हैं, ठीक है, कॉल राइट कर सकते हैं। तो ये प्लान ही रहेगा। चलिए अगर मान लेते हैं कि bank nifty कल के मंडे के दिन में फ्लैट ओपनिंग ना करके तिरालीस हज़ार पाँच सौ के, ठीक है, आसपास, या फिर ये जो एरिया है तिरालीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ और तीन सौ, इस, इस एरिया में ओपन होता है, तो यहाँ पर हम एक घंटे के रेंज को इंतजार करेंगे, कम से कम एक घंटे इंतजार करेंगे। ब्रेकडाउन करेगा तो तिरालीस हज़ार चार सौ के पुट में काम करेंगे, टारगेट हम यहाँ पर ट्रेल करते हुए जाएंगे और बयालीस हज़ार छः सौ तक का टारगेट हम लेंगे, जो कि हमारा सपोर्ट ट्रेंड लाइन है, ठीक है। तो यहाँ तक का टारगेट हमें अचीव करना है और ट्रेलिंग सिस्टम का यूज करके अगर एक घंटे यहाँ पर कम से कम टाइम बिताए, उसके बाद ब्रेकडाउन करे। अगर ऊपर ब्रेकआउट कर जाता है तो अप साइड का ट्रेड ले लेंगे उसी सपोर्ट का स्टॉप लॉस के साथ में। मान लेते हैं यहीं पर ओपन हुआ, एक घंटे यहीं टाइम बिताया और बुलिश प्राइस बनाना शुरू किया, ब्रेकआउट करता है रेंज को, तो आप तिरालीस हज़ार पाँच सौ के कॉल में काम कर सकते हैं। चौवालीस हज़ार दो सौ का पहला टारगेट, यहाँ पर भी होल्ड किया, ब्रेकआउट किया तो चौवालीस हज़ार आठ सौ का दूसरा टारगेट, ठीक है। इस तरीके का आपका रहेगा प्लान। तो एक घंटे आपको वहां पर अगर ओपन होता है सपोर्ट पे तो आपको इंतजार करना है। इसके बाद मान लेते हैं कि जो ओपन होता है कहां पर ओपन होता है, ओपन अगर होता है तो अगर ऊपर ओपन हो गया चौवालीस हज़ार के ऊपर कहीं ओपन हो गया यहाँ पर, तो सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर हम एक घंटे इंतजार करेंगे, ब्रेकआउट करेगा चौवालीस हज़ार दो सौ के कॉल में काम करेंगे, टारगेट चौवालीस हज़ार आठ सौ का। ब्रेकडाउन करेगा तो हम चौवालीस हज़ार, ठीक है, पुट में काम करेंगे, टारगेट हमारा तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास का। सिंपल सा प्लान रहेगा, ठीक है। एक डेढ़ घंटे आप इंतजार करना ही पड़ेगा ऐसे ऐसे लेवल पे। नीचे ओपन हुआ वही एक घंटे डेढ़ घंटे इंतजार करेंगे, ब्रेकआउट पे यहाँ तक का टारगेट, अगर इसको इस रेंज को ब्रेकआउट करेगा तो यहाँ तक का टारगेट, ठीक है। पोजीशन साइज, क्वांटिटी साइज एक लॉट। <clears throat> इसके बाद गैप डाउन ओपन हो गया तो क्या करेंगे, तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे अगर गैप डाउन ओपन होता है तो हम इसके नीचे अगर पंद्रह मिनट सस्टेन कर गए तो हम सेल ऑन राइज फॉर्म पे काम करेंगे। स्टॉप लॉस हमारा तिरालीस हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग, टारगेट हम लेंगे यहाँ पर बयालीस हज़ार छः सौ के आसपास का, जो हमारा सपोर्ट ट्रेंड लाइन है यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से।
इसके बाद अगर मान लेते हैं गैप अप ओपन हो गया, देखिए बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, तो बहुत बड़े गैप डाउन के साथ में, बहुत बड़े गैप अप के साथ में अगर bank nifty 500 प्लस गैप अप और 500 माइनस गैप डाउन इसके ऊपर होता है तो इस केस में हम नज़दीकी रेजिस्टेंस और नज़दीकी सपोर्ट का इंतजार करते हैं, यहाँ पर क्या प्राइस एक्शन बनता है। अगर यहाँ पर गैप अप हो गया तो नज़दीकी रेजिस्टेंस हमारे लिए ये दोनों है, यहाँ पर क्या प्राइस एक्शन बनेगा। नज़दीकी सपोर्ट हमारे लिए ये तैंतालीस हज़ार छः सौ के आसपास का है, तो यहाँ पर हम क्या प्राइस एक्शन बनेगा उसके ऊपर हम यहाँ पर ट्रेड करेंगे। ठीक है, तो आई होप आपको bank nifty में समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपके लेवल हैं और वहाँ पर आपकी पोजीशन साइज क्या होनी चाहिए और आपको किस तरीके से प्लान करना है, स्टॉप लॉस कहाँ पर रहेंगे। इसके बाद चलिए nifty 50 का देख लेते हैं। nifty 50 का कर लेते हैं एनालिसिस कि मंडे के दिन क्या प्लान रहेगा और इसका एक डिटेल भी एनालिसिस कर लेते हैं अलग अलग टाइम फ्रेम पे। तो सबसे पहले हम वीकली टाइम फ्रेम पे आते हैं और वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे इसका क्या ट्रेंड चल रहा है। ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम पे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर nifty 50 का ऊपर एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है, यहाँ पर एक सपोर्ट है। तो ऊपर का रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन और नीचे का सपोर्ट ट्रेंड लाइन और उसके बीच में इस तरीके से ये चल रहा है। अगर कभी इसको ब्रेक करेगा तो एक नए ट्रेंड की शुरुआत हो जाएगी, ब्रेकडाउन करेगा तो एक नीचे एक साइड में नए ट्रेंड की शुरुआत हो जाएगी, sell on rise, buy on dips. फिलहाल अभी हम इसके अंदर में हैं तो इसके अंदर में हम ट्रेड करेंगे। इसको आप ड्रॉ कर लीजिए, जब तक ये चेंज ना हो तब तक इसको आपको डिलीट नहीं करना है। इसके बाद डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं और डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे इसका सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या है, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट हमारे लिए होता है। सपोर्ट या रेजिस्टेंस पे ही ट्रेडर की साइकोलॉजी समझ में आती है कि वो क्या सोच रहा होगा वहाँ पर। <clears throat> ये लेवल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, 19,200, ठीक है, आ, कौन सा लेवल है, 19,250, 230 का ये जो जोन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। इसको ब्रेक करके हम ऊपर ही ट्रेड कर रहे हैं nifty 50 में, तो हमारे लिए सपोर्ट बना हुआ है ये, ठीक है। और ऊपर से आप देखेंगे यहाँ रेजिस्टेंस, यहाँ रेजिस्टेंस, तो एक ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस भी आपको मिल रहा है। तो ये सपोर्ट, ये रेजिस्टेंस, इसके बीच में आपको इस तरीके से ट्रेड करना है। अब वापस आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे और छोटे टाइम फ्रेम पे भी हम यहाँ पर देखेंगे किसका क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस होगा। तो छोटे टाइम फ्रेम पे हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि हम कई बार यहाँ पर सपोर्ट लिए थे, गैप डाउन ओपन हुए, सस्टेन नहीं कर पाए, ऊपर कई दिन से हम ट्रेड कर रहे हैं, तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा, ठीक है, यहाँ पर तो ये हमारे लिए सपोर्ट हो गया। इसके बाद आते हैं फिर से हम छोटे टाइम फ्रेम पे और इंट्राडे के लिए प्लान करेंगे कल के लिए nifty 50 में हमको कैसे काम करना है। छोटे टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं, सिंपल सा प्लान रहेगा। फ्लैट ओपनिंग करेगा तो हम कोई ट्रेड नहीं करेंगे, नो ट्रेडिंग जोन में रहेंगे, ठीक है, किसमें रहेंगे, नो ट्रेडिंग जोन में रहेंगे, ठीक है, किसमें रहेंगे, नो ट्रेडिंग जोन में रहेंगे। फ्लैट ओपनिंग करते ही अगर आधे घंटे टाइम बिताता है, ब्रेकआउट करता है, 19,600 के कॉल में काम करेंगे, 19,800 का टारगेट। ब्रेकडाउन करेगा, ठीक है, 19,000 कौन से लेवल को, 19,460 के लेवल को ब्रेकडाउन करता है, तो यहाँ पर 19,450 के पुट में काम करेंगे, 19,250 तक के टारगेट को ले जाएंगे इस ट्रेलिंग सिस्टम का यूज़ करके।
अगर हम गैप अप ओपन होते हैं इसी रजिस्टेंस के ऊपर, जो इंट्राडे का रजिस्टेंस है, तो 15 मिनट अगर हम सस्टेन किए तो बाई ऑन डिप की स्ट्रेटेजी पे काम करेंगे 19,600 के कॉल में, और टारगेट हमारा 19,800 का ट्रेलिंग सिस्टम का यूज करेंगे। अगर हम गैप डाउन ओपन होते हैं इसके नीचे, तो अगर हम 15 मिनट सस्टेन करते हैं तो सेल ऑन राइज के फॉर्म पे काम करेंगे, 19,450 के पुट में काम करेंगे। अगर हम इस लेवल के ऊपर बड़ा गैप अप, इस लेवल के नीचे बड़ा गैप डाउन, तो nifty 50 में 200 प्लस गैप अप या फिर 200 माइनस गैप डाउन अगर ओपन होते हैं तो इस केस में हम नज़दीकी रेजिस्टेंस और सपोर्ट पे प्राइस एक्शन को ट्रेड करते हैं। जैसा कुछ रहेगा मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो इस तरीके से nifty 50 का आपको एनालिसिस समझ में आया होगा। bank nifty, bank nifty का भी हमने किया, तो ये डिटेल एनालिसिस है, ठीक है। अब यहाँ पर आपका पोजीशन साइज और रिस्क मैनेजमेंट काम में आएगा, आपकी साइकोलॉजी काम में आएगी। ट्रेड लेने से पहले आप क्या सोचते हो, ट्रेड लेने के बाद क्या सोचते हो, इसके ऊपर आपको काम करना है। बाकी आपको बेसिक से एडवांस सीखना है तो हमने पूरा कोर्स अपलोड कर दिया है, आप जाकर के देख सकते हैं। intraday trading full course छः घंटे का है, प्राइस एक्शन का है, टेक्निकल एनालिसिस का है, ऑप्शन चेन का डेटा कैसे एनालिसिस करते हैं उसका भी है, तो आप जाकर के Boom Trade पे सीख सकते हैं। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग मंडे के दिन लाइव मार्केट में। शेयर कीजिए दोस्तों में जिनको इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले एनालिसिस में, धन्यवाद।